सो गाइज हीरो इलेक्ट्रिक के ऑप्टिमा एचेक्स ड्यूल बैट्रिक को कड़ा टक्कर देने आ गया है एंपिर मैगनस एक्स उसके नए वर्जन के साथ तो इस वीडियो में आपके पूरी डीटेल्स मिल जाएंगे कि क्या उसके स्पेसिफिकेशन से कितना उतका प्राइज है क्या उसका रेंज है तो मेक शूरी वाच इस वीडियो तिल दा एंड अगर आप चैनल पर नहीं हो तो कंसिडर सब्सक्राइब डिन दिस चैनल एडिट बैल आइकाउन तो देट वीडियो को शुरुवात करते हैं यह देखो हीरो इलेक्ट्रिक ने बहुत अच्छा खासा प्रॉफिट कमा लिया गाइज मार्केट में 36% जो इलेक्ट्रिक स्कूर्टर्स है वो है हीरो इलेक्ट्रिक की बहुत उसको कड़ा तक करने रहा है एंपियर का मैगनस एक्स अभी मुझे एंपियर मैगनस एक्स अच्छा क्यों लगा यह पहले मैं आपको इस्पेसिफिकेशन आपको बोलोगा यह देखो गाईज एंपियर मैगनस एक्स जो है उसका ओर ओर डिजाइन बहुत ही फाडू है आगे टेलिसकोपिक सस्पेसिफिकेशन मिल जाता है और पीछे मिल जाता है बट आपको एमपियर मैंगनस एक्स में बहुत अच्छे लूक्स मिल जाता है आपको रेगड गाड़ी मिल जाता है, थोड़ा सा स्ट्रॉंग गाड़ी है as compared to Hero Electric तो चलिए guys मैं specifications बताता हूँ, यह जो Ampere की Magnus EX है guys इसमें आपको मोटर मिल जाती है 1200 watts की, बहुत ही अच्छा कासा टॉक यह vehicle की मोटर आपको देती है और इसमें आपको बैटरी मिल जाती है 2.29 kWh, guys यह जो बैटरी है वो advanced lithium-ion battery है जो detachable है guys, but यह जो detachable battery है उसका weight बहुत ही जादा है, करीबन 12 kg का weight है but guys 2.25 units अगर मैं consider करो तो करीबन धाई unit मैं consider करो तो धाई unit का खर्चा करके मतलब करीबन एक unit का अगर हम 10 रुपीज consider करें तो 25 रुपीज मैं यह आपको range देती है 121 km, guys 25 रुपीज मैं 121 km, guys आप सूचिए, आप मैं महाराष्टर में रहता हूँ यहाँ पे petrol की prices है 110 रुपीज पर लिटर, अगर मैं मेरे एक्टिवा चलाओ तो 40 km का मुझे वो एक लिटर में जादा से जादा average देती है पड़ यह अगर मैं Ampere Magnus E-X खरीदू, तो मुझे वो 25 रुपीज मैं लेके जाएगी 121 km, तो guys मैंने range बोल दी 121 km, मैंने आपको motor बोल दी 1200 watts की, मैंने आपको battery बोल दी करीबन 2.25 जो है kilowatt hour की अभी आगे जाके सबसे important बात यह है guys, कि इसमें जो आपको warranty मिल जाएगी, battery और motor दोनों को आपको warranty मिल जाएगी, करीबन 20,000 km या 3 साल की जो अकड़ा पहले आएगा उस पे, तो warranty भी अच्छी मिल रहे है आपको, 3 साल तक कुछ भी अगर battery को हो जाए, motor को हो जाए, तो आ यह आती है गाड़ी बहुत अच्छी खासी तगडी capacity के साथ, इस पे आप load carry कर सकते हो, करीबन 150 kg का, आपको आगे और पीछे दोनों जो wheels मिल जाएंगे guys, यह alloy wheels होगे, उसका जो diameter है, it is 10 inch, इसमें और कुछ खासियत बात आपको यह मिलेगी guys, इस vehicle में आपको USB charging मिल जाए guys, आगे और पीछे, दोनों जो lamps है, वो LED lamps है, और along with that, इसमें सबसे important बात मुझे ऐसा लगा guys, इसमें tubeless tire भी मिल जाता है, तो अगर मैं compare करू, Hero Optima HX Dual Battery along with Ampere Magnus EX, बहुत ही close competition है guys, Hero Electric ने तो पहले ही prove कर दिया है, बट मुझे ऐसा लगता है, अगर Hero ने उनका body, जो material है, वो strong नहीं किया, और कुछ अच्छेखा से features add नहीं किये, तो Ampere Magnus EX उसको credit कर दे देगा, अभी guys, बात आ जाती है price की, तो मैंने जब इसकी price search की guys, बहुत सारे websites available है, बट actual मैंने जब जाके देखा, तो दिल्ली की price मुझे मिल चुके है guys, it is around 75,300 rupees, it is on-road price in दिल्ली, so करी इपन मुझे लगी थी, 76,000 को, उसके वो range मिल रेट, 120 km, but guys, suspension और plastic में, hero optimization बैटरी जो है, वो बहुत मार का रही है, तो guys, इस video कैसा लागा जरूब बोलना, जल्दी मैं detail review लेके आने वाला हूँ, Ampere Magnus EX का, जल्दी मैं आपको शुरूम भी दिखाऊंगा, Ampere Magnus EX का, बह दो धिखाऊंगा, Ampere Magnus EX का, बहुत मार का लेशगा, Ampere Magnus EX का, बहुत मैं आपको अुरूम के लला, ऑचे फिखाऊंगा, Ampere aquilo में पोंचे वो बहुत मार का, बहुत मैं आपको शुरूम सब्सक्राइए, बहुत मार का, जल्दी में यह हैं अवोर, का, ऒाल जाल नहब द